हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वर्ल्ड कप के एक और महामुकाबला मैच में जो खेला जाएगा इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपके लिए कौन से ऐसे खिलाड़ी है जो ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं, कौन से ऐसे प्लेयर है जिससे आप सीबीसी के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन से ऐसे खिलाड़ी है जो आपको जीएल में अच्छा प्रॉफिट करके देने वाला है। ये सभी जानकारी हम यहाँ पे आपको देने वाले हैं जिससे कि आप एक बेहतर टीम बना पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं सिचुएशन के अनुसार आपको किस खिलाड़ी को लेना है और किस खिलाड़ी को ड्रॉप करना है जिससे कि आपका टीम बेहतर बन सके। दोस्तों कोई भी मैच से रिलेटेड या टीम से रिलेटेड अपडेट होता है तो वो हम आपको टेलीग्राम पे देते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप हमें जाके टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सभी फर्दर अपडेट दिया जाता है। तो दोस्तों हम बात करते हैं जो मैच होने वाला है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का, जो कि दोपहर दो बजे ये मैच शुरू होगा, वो आपको पता ही है दो बजे मैच शुरू होगा। देखिए यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया जो है वो सात मैच खेली हुई है और इनका जो है चार यहाँ पे जीता हुई है, ठीक है। ये सोचे कि क्वालिफाई करने के लिए, तो इसके हिसाब से वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करने की उम्मीद रखती है अपनी टीम से। इंग्लैंड का यहाँ पे बाहर ये जा चुकी है और सेमीफाइनल में इनका जाने का कोई भी चांस यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है, ना रन रेट से ना कहीं भी किसी भी तौर पे नहीं। तो इंग्लैंड चाहेगी हम किसी भी तरह ऑस्ट्रेलिया को सेमीफाइनल में नहीं जाने दें और ऑस्ट्रेलिया चाहेगा कि हम सेमीफाइनल में जाएँ, तो दोनों यहाँ पे अच्छे खेलने वाली है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया काफ़ी मजबूत टीम है इंग्लैंड के लिए, लेकिन इंग्लैंड यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है दोस्तों, क्योंकि इनका लास्ट मैच यूँ समझ जाइए कि इसका कोई भी कोई भी मतलब अब नहीं है कि ये सेमीफाइनल में जा सकेगा। उसके हिसाब से वो इस तरह खेलेगा, मतलब बेखौफ होकर खेलेगा, जिससे कि अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। और ऑस्ट्रेलिया वहीं पे टेंशन के साथ खेल सकती है, इसे टेंशन रहेगा कि हम जीतेंगे तो सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने का मेरा चांस बना रहेगा। तो इस हिसाब से इसका खिलाड़ी जो है वो अच्छे परसेंट करने की उम्मीद रखेंगे। तो देखिए आप बात करते हैं कि टीम में आपको किसको लेना है और आप किसको ड्रॉप करना है। तो विकेट कीपर के जो सेक्शन है यहाँ पर हम देखेंगे जॉस बटलर, जॉनी बेयरस्टो और जे इंग्लिश आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें से आपको किसे अपनी टीम में रखना, लेके रखना पड़ेगा सिचुएशन के अनुसार, वो हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो देखिए जो इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं वो आपको दिख जाएंगे जोस बटलर और यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो, जॉनी बेयरस्टो। यहाँ पे वो क्या करना है, जॉनी बेयरस्टो जो है वो आपको जॉनी बेयरस्टो आएंगे फर्स्ट डाउन पर, ठीक है। अगर ये पहले टीम मतलब इंग्लैंड अगर पहले बैटिंग करती है तो जॉनी बेयरस्टो को अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। ये यहाँ पे बहुत तगड़ा मतलब समझिए कि रन आपको अच्छा मिलने वाला है। और कुछ रन बनाकर चालीस पचास या साठ सत्तर रन बनाकर ये जब आउट होंगे इसके खिलाड़ी, मतलब यहाँ पे बेखौफ खेलने खेलने वाली है इंग्लैंड, तो उससे आपको यहाँ पे विकेट भी चटकने को मिल जाएगा। तो जॉस बटलर आपको तीसरे चौ, चौथे नंबर पर आएंगे, पाँचवें नंबर पर, तो आप इसे अपनी टीम में जरूर रखिएगा। जॉस बटलर को तब रखिएगा जब यहाँ पे इंग्लैंड पहले बैटिंग करती है तब, या ऑस्ट्रेलिया करती है तो आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं, ठीक है।
जे इंग्लिश का बात किया जाए तो इसे आप अपने टीम में लेके चल सकते हैं ऑप्शन के तौर पर, ये आपके लिए अच्छा साबित हो सकती है। जब अगर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो आप इसे अपने टीम में ज़रूर लेकर चलिएगा, क्योंकि इंग्लैंड के पास बॉलर अच्छे हैं तो विकेट चटकाएंगे और विकेट जब चटकाएंगे तो ये इन सब प्लेयर को खेलने का चांस ज़्यादा मिल जाएगा। तो ये सब यहाँ पर खेलने का संभावना ज़्यादा रहता है कि ये आपको अच्छा रन बना कर देंगे। बैट्समैन में देखेंगे तो बैट्समैन में मिचेल मार्श इस मैच में नहीं खेलने वाले हैं दोस्तों। इस मैच में आपको मिचेल मार्श नहीं दिखेंगे, इसके जगह पर कोई नया खिलाड़ी आपको देखने को मिल जाएगा। तो डेविड वार्नर इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा, ये तो लाजवाब परफॉर्मेंस में है, मतलब पर मैच में समझ जाइए कि बहुत लाजवाब खेलते आ रहे हैं। डेविड वार्नर को अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। इसे आप कैप्टन के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब सीबीसी के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके लिए अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं, आपकी टीम के लिए अच्छा होने वाले हैं। देखो टी हैट जो है इसे अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। ये पिछले मैच खेले एक मैच और शतक लगाए हुए हैं, मतलब इनका जो मैच रहता है डोमेस्टिक मैच हो या इससे पहले जो भी मैच रहा इनका बहुत ही लाजवाब रहता है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बहुत तगड़ा खेलते हैं, हालांकि इंजरी की वजह से ये कुछ मैच नहीं खेल पाए वर्ल्ड कप का, लेकिन ये जो खिलाड़ी है बहुत तगड़ा खिलाड़ी है, इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। इसे आप कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए वहीं बात करते हैं स्टीव स्मिथ का, तो स्टीव स्मिथ का इस जो सिलेक्शन है उनका बहुत ही लोएस्ट है, मतलब इक्यावन परसेंट सिलेक्शन है। ये आपके लिए पंटर साबित हो सकते हैं दोस्तों, इसे आप सीबीसी के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छे साबित हो सकते हैं स्टीव स्मिथ, ठीक है। दूसरे नंबर पर आएंगे और यहाँ पर डेविड वार्नर के साथ टीम हेड आएंगे। ये दोनों अगर खेलते हैं कुछ पंद्रह मतलब डेथ ओवर में इनका विकेट गिरने का चांस बन जाता है। डेविड वार्नर हो सकता है तो आपको तीस ओवर तक इनका कभी कभी विकेट आपको नहीं गिरता है। तो यहाँ पे टीम हेड जो है और यहाँ पे डेविड वार्नर, ये दोनों का विकेट जो है पंद्रह से लेकर पच्चीस के ओवर तक में विकेट में दोनों का एक विकेट गिर जाएगा। वो भी तब गिरेगा जब मान लीजिए कि अगर यहाँ पे आ, इंग्लैंड के खिलाड़ी अगर एक से लेकर दस ओवर में विकेट नहीं लेती है तो उस स्थिति में आप समझ जाइए कि पंद्रह से लेकर पच्चीस के ओवर तक में किसी एक का विकेट यहाँ पे गिरने वाला है। उसके बाद जो स्टीव स्मिथ आएंगे तो यहाँ पे ये बहुत ही संभल के खेलते हैं दोस्तों, ये मौका नहीं देते हैं ज़्यादातर आउट होने का, तो ये आपके लिए अच्छा साबित हो सकते हैं। इसे आप एज अ कैप्टन के भी तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा साबित होंगे। देखिए बेन स्टोक्स का जो परफॉर्मेंस रहा है पिछले मैचों में कुछ खास नहीं रहा है, जो कि आप देखेंगे पिछले मैच में इंडिया के खिलाफ जीरो पर आउट हुए थे। और उसके अलावा आप इनका पिछले मैच में जितने भी देखेंगे इस वर्ल्ड कप में तो इनका परफॉर्मेंस नहीं है, हालांकि दो ही मैच खेले हुए लेकिन इनका परफॉर्मेंस कुछ खास ठीक नहीं है, लेकिन इस मैच में अच्छा खेल सकते हैं। तो आपका नज़र आपका नज़र जो है इस पर भी होना चाहिए। ये खिलाड़ी आप पे, इसे आप ज़रूर अपने माइंड में लेकर चलिएगा, ठीक है। जो रूट जो रूट पिछले जीरो जीरो रन पे आउट हुए थे इंडिया के खिलाफ, लेकिन ये खिलाड़ी बहुत अच्छा है, इसे अपनी टीम में ज़रूर लेकर चलिएगा। इंग्लैंड के जो खिलाड़ी है इसे आप कैप्टन के भी तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, बॉयज़ कैप्टन के तौर पर। जो रूट बॉलिंग के लिए भी आते हैं और विकेट भी निकालते हैं, तो हो सकता है कि इस मैच में ये बॉलिंग करे और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
वहीं हम बात करते हैं डेविड मिलान का, तो डेविड मिलान का भी बहुत तगड़ा खेलते हैं इंग्लैंड की तरफ से, फर्स्ट डाउन पे आते हैं और बहुत अच्छा खेलते हैं, तो इसे आप अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। एम लेबुचिंग जो है इसे अपनी टीम में कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये अच्छा आपके लिए साबित हो सकते हैं, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं कि अब ऑलराउंडर में, तो ऑलराउंडर में किसे लेकर चलेंगे। इस मैच में ग्लेन मैक्सवेल आपको ऑस्ट्रेलिया की तरफ से नहीं दिखेंगे, ये आपको नहीं दिखेंगे इस मैच में, ग्लेन मैक्सवेल यहाँ पे नहीं खेलने वाले हैं दोस्तों। तो वहीं पे इसके जगह पे हो सकता है कि मार्को स्टोनिस आ सकते हैं, तो इसे आप अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा, ये आपको विकेट निकाल कर दे सकते हैं स्टोनिस, तो इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। ये हो सकता है कि इनकी जगह पे आपको स्टोनिस के जगह पे, मैक्सवेल की जगह पे स्टोनिस आपको देखने को मिल जाएंगे। मोइन अली का बात किया जाए तो इनका सिलेक्शन जो है बहुत कम है, इसे अपनी टीम में लेके चल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये आपके लिए बैटिंग एज अ बॉलर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। डी वैली, डी वैली को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, ठीक है, इंग्लैंड के जो खिलाड़ी हैं। लेकिन अगर जिस हिसाब से देखेंगे, अगर, अगर पहले ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है तो आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पिटाई होने वाली है अब बैट्समैन सबका, मतलब यहाँ पे रन बनने का चांस ज़्यादा बन जाता है। एन लिविंगस्टन को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, ठीक है। वहीं पे हम बात करते हैं बॉलर में, तो बॉलर में आप एडम जंपा के साथ ज़रूर जाएंगे, इसे आप कैप्टन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, कैप्टन और वीसी के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। पिछले सभी मैच का रिकॉर्ड आप देखेंगे इनका तो बहुत तगड़ा रिकॉर्ड रहा है, हर मैच में विकेट निकाले, किसी किसी मैच में तो पाँच पाँच विकेट, चार चार विकेट निकाले हुए हैं। तो इस मैच में भी ये अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं, खास करके जब इंग्लैंड का कुछ खास यहाँ पे प्रदर्शन नहीं हो रहा है तब इस स्थिति में जे हेजलवुड को अपने साथ में लेकर चल सकते हैं और इसे आप ड्रॉप भी कर सकते हैं। मिचेल स्टार्क को भी आप लेकर चल सकते हैं, ड्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इस दोनों तीनों में से आप दो को जरूर लेकर चलिएगा, पैट कमिंग्स या मिचेल स्टार्क या जे हेजलवुड में से किसी एक को जरूर लेकर चलिएगा, ये आपके लिए अच्छा साबित होने वाले हैं। वहीं पे हम बात करें इंग्लैंड का, तो मार्क वुड को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, इसके जगह पे आदिल रशीद को जरूर रखिएगा, डेथ ओवर में आएंगे और यहाँ पे विकेट निकालेंगे वो, ठीक है। और सी बॉक्स को भी अपने टीम में जरूर रखिएगा, इनका सिलेक्शन कम है लेकिन ये आपके लिए अच्छे यहाँ पे साबित होने वाले हैं। अब बात करते हैं कि आप कैप्टन के तौर पर किसे अपने टीम में लेके चल सकते हैं। तो दोस्तों कैप्टन में जो आप लेके चलेंगे वो हम आपको बताने वाले हैं। कैप्टन के तौर पर आप जॉनी बेस्टो को इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए पंटर साबित हो सकते हैं, इसे अपनी टीम में जरूर लेके चलिएगा, ठीक है। कैप्टन के तौर पर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बैट्समैन में देखिए, बैट्समैन में आपको डेविड वार्नर पर जा सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन होंगे, सेफ ऑप्शन होंगे। डेविड वार्नर कैप्टन के तौर पर इसे जा सकते हैं, या फिर टीम हेड या फिर स्टीव स्मिथ के साथ जा सकते हैं, या जो रूट के साथ ही सी बी के तौर पर इस सब खिलाड़ी खिलाड़ी के साथ जा सकते हैं। ये अच्छा परफॉर्मेंस करते आते हैं पिछले मैचों में और यहाँ पे भी आपको सेफ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। हालांकि आपको जो रूट जो है वो अच्छा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आपको पंटर के तौर पर, ट्रम्प कार्ड के तौर पर यहाँ पे आपको आ, काम आ जाएंगे सीबीसी के तौर पर, ठीक है। ऑलराउंडर में आप किसके साथ जाना चाहेंगे, तो देखिए ऑलराउंडर में आप यहाँ पर आ, खास करके आप यहाँ पे डी वैली के साथ अगर टीम रखते हैं तो इसके साथ जा सकते हैं, वरना एम एस्टोनी के साथ जाएंगे अगर एस्टोनिस खेलेंगे, इस टीम में अवेलेबल रहेंगे तो। बॉलर में देखेंगे तो बॉलर में हम जो आपको बोल रहे हैं वो एडम जंपा के बारे में बोल रहे हैं, डेथ ओवर में आएंगे, लेफ्ट आर्म बॉलर हैं और ये विकेट निकालेंगे, तो इसे अपनी टीम में इसे आप सीबीसी के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन होंगे। इस खिलाड़ी को अपने टीम में ज़रूर लेकर चलिएगा, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं आदिल रशीद का, तो इसे आप वीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा यहाँ पे काम आने वाले हैं। और मिचेल स्टार्क या पैट कमिंस जो है इसमें, इसमें से किसी एक के साथ जा सकते हैं। इस तरह से अगर अपना टीम बनाते हैं तो आपका टीम बहुत अच्छा प्रॉफिट करने वाला है।